NewsClick में आपका स्वागत है। आज हम कुर्बान अली साहब से बात करेंगे, ख़ास तौर से सोशलिस्टों की इस वक्त की जो स्थिति रही है, कुछ हद तक वो लेफ्ट सेकुलर फोर्सेस की भी स्थिति बहुत अच्छी नहीं है, पर ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी जिस पे हम प्रवेश कर चुके हैं उसमें सोशलिस्ट भविष्य अब किस तरह से देखते हैं। सिर्फ भूत की बात न सोचे हम, हम आगे की बात भी सोचें, तो इसको कैसे देखते हैं?
प्रबीर जी, सबसे पहले तो शुक्रिया आपने मुझे अपने शो में बुलाया। It's privilege and honour. सोशलिस्टों की जो इस वक्त स्थिति है वो लेफ्ट से भी गई गुजरी है और उसके कई सारे कारण हैं। आ, कुछ थोड़ा सा पीछे जाना पड़ेगा कि
पर मैं तो पहली बात कहूँगा कि मैं तो सोशलिस्टों को भी लेफ्ट के अंदर ही मानता हूँ, उस हिसाब से।
बिल्कुल बिल्कुल लेफ्ट और जो कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी को अगर आप देखें तो उसमें बाद के जो सारे बड़े कम्युनिस्ट लीडर हुए, ई एम एस नंबूदरीपाद हों, सज्जाद ज़हीर हों, जेड ए अहमद हों या साउथ के लोग हों, वो सारे लोग सी एस पी का हिस्सा थे। और थर्टी एट तक जी सोली बाटलीवाला हों या ऐसे बहुत सारे नाम, यानी जब कम्युनिस्ट पार्टी बैन थी तो वो कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी का हिस्सा थे और फ्रीडम मूवमेंट में भी बराबर शाना बशाना उन्होंने हिस्सा लिया था। लेकिन कम्युनिस्टों का तो 40 के आसपास कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी से वो अलग, अलग हो गए और फिर उनकी लाइन कुछ दूसरी हुई। सोशलिस्टों ने भी 48 आते आते गांधी जी की डेथ तक ये तय कर लिया कि उनको कांग्रेस में नहीं रहना है, अलग रहना है। और 48 से लेकर के जो अब तक का इतिहास है वो समाजवादी आंदोलन और में एक तरह से टूट और एका का आंदोलन है और वो सिलसिला चला। लेकिन एक मई 1977 वो एक कट ऑफ डेट ऐसी आती है कि जहां सोशलिस्टों ने अपनी आइडेंटिटी को पूरी तरह से ख़त्म कर दिया। और वो जो सोशलिस्ट पार्टी थी जिसके उस वक्त जॉर्ज फर्नांडिस अध्यक्ष और सुरेंद्र मोहन जनरल सेक्रेटरी थे और जिसमें मधु लिमये, एन जी गोरे, प्रेम भसीन वगैरह ये लोग होते थे, राजनारायण उससे पहले अलग हो चुके थे, तो वो जनता पार्टी में मर्ज कर गए।
उस पर आपको थोड़ा सा आपको इतिहास बताता हूँ कि सुरेंद्र मोहन जी और हम एक साथ, आप जानते हैं कि दिल्ली तिहाड़ जेल में थे इमरजेंसी के दौरान।
जी। जी।
तो उन्होंने एक चीज़ मुझे उस वक्त जिक्र किया था कि सोशलिस्ट बिखर के अलग-अलग पार्टियों में है, चाहे वो कांग्रेस ओ में भी जो बाद बाद में हाँ अशोक मेहता वाला सेक्शन रहा है, दूसरे सोशलिस्ट फॉर्मेशंस थे, चंद्रशेखर वगैरह थे जो कि कांग्रेस में चले गए थे, इंदिरा कांग्रेस में ही थे।
अशोक मेहता वगैरह गए थे, मैं चले गए।
तो ये सब एक सोशलिस्ट रियूनिफिकेशन हो जाएगा जनता दल के ज़रिए, ये उनकी एक समझ थी।
जी। जी, लेकिन वो उसमें कामयाब नहीं हो पाए क्योंकि सोशलिस्टों के साथ ये दिक्कत है कि वो उस हद तक च, साथ चलते हैं जब तक उनकी बात मानी जाए, और जहाँ ये लगता है कि साहब उनकी बात नहीं मानी जा रही है या वो आइसोलेट हो रहे हैं तो वो फिर अलग हो जाते हैं।
हाँ, जब पार्टी टूटी वो भी जनता दल जब टूटी, जनता पार्टी जब टूटी, हाँ,
तो पहले जनता पार्टी टूटी दोहरी सदस्यता के सवाल पे, तो तब ये लगा कि भाई अब कम से कम सेकुलरिज्म के नाम पे ये लोग एक रहेंगे, लेकिन वो भी अलग अलग हो गए, जनता पार्टी और लोकदल कर्पूरी बना और फिर लोकदल में मर्जर हुआ उनका, और फिर वही जनता दल में भी। तो आ, लेकिन ये एक बात मैं ज़रूर कहूँगा कि चाहे जनता पार्टी हो या जनता दल हो, उसमें सोशलिस्टों का एक अहम रोल ये रहा कि आइडियोलॉजी के लेवल पर और जो पार्टी के प्रोग्राम एंड पॉलिसीज़ थी, यानी मंडल कमीशन की स्थापना एक तरह से देखें तो जनता पार्टी के शासन में ही हुई, और उसी की वजह से वो वीपी सिंह ने, आप कह सकते हैं कि राजनीतिक फ़ायदे के लिए वो किया, लेकिन आ, उनको लागू करना पड़ा क्योंकि देवीलाल से लड़ने के लिए कोई और दूसरा रास्ता उनके पास में नहीं था सिवाय इसके कि वो पिछड़ों के साथ खड़े हुए अपने आप को दिखाई दें।
वो हिंदुस्तान की नॉर्थ इंडियन राजनीति के लिए एक बहुत बड़ा बदलाव भी था जो कुछ हद तक दक्षिण भारत में हो चुका था।
जी। जी।
DMK, ADMK, anti caste movements थे, तो कुछ कुछ हद तक ये था।
जी।
बट नॉर्थ इंडिया के तरह इसमें हिसाब में एक बहुत बड़ा राजनीतिक परिवर्तन भी था मंडल कमीशन के आने से,
जी। मंडल कमीशन था, लेकिन उसके साथ ही साथ जो जनता दल के विघटन की प्रक्रिया को अगर आप देखें तो उसी में ये इंडिविजुअल पॉलिटिक्स भी शुरू हुई, व्यक्तिवादी राजनीति।
व्यक्तिवाद की पॉलिटिक्स।
और इसका आप उदाहरण देखते हैं, मुलायम सिंह यादव हैं, नीतीश कुमार हैं, शरद यादव हैं, रामविलास पासवान हैं, और
और कुर्बान सब बुरा मत मानिएगा, ये बीमारी वैसे पहले से भी सोशलिस्ट पार्टी में थी, चाहे वो आप Lohia जी भी कह सकते हैं,
जी, लेकिन उसमें प्रबीर साहब आइडियोलॉजी पे डिवीजन होता था और जो बहस होती थी वो मुद्दे को लेकर के होती थी। यानी पहले सोशलिस्ट पार्टी में विभाजन सन चौवन में हुआ तो ये कि पुलिस गोली चलाएगी कि नहीं चलाएगी, पीएसपी एसपी का जो हुआ।
पीएसपी एसपी का जो
और दूसरा था कि अशोक मेहता ने उस वक्त कंपल्शन ऑफ बैकवर्ड इकोनॉमी की एक थीसिस लिखी और उससे वो सरकार के नज़दीक जाना चाहते थे, जिसका Lohia ने विरोध किया, और अशोक मेहता चले ही गए और उनके साथ आधी सोशलिस्ट पार्टी तकरीबन चली गई थी पीएसपी। इसमें Chandrashekhar, N D Tiwari, M S Gurupada Swami, Vasant Sathe वगैरह, ये सारी एक लंबी फहरिस्त है। लेकिन उसके बाद जो दोबारा विभाजन हुआ, एसपी पीएसपी का मर्जर होता है चौंसठ में, लेकिन साल भर बाद ही के के मैनिफेस्टो क्या होगा, आइडियोलॉजी क्या होगी, क्योंकि पीएसपी के लोग नहीं चाहते थे कि एसएसपी का मैनिफेस्टो माना जाए, माने Lohia की लाइन ली जाए। और सड़सठ में Lohia जब नहीं रहे, नॉन कांग्रेसिज्म का अपना प्रयोग करने के बाद, तब जो विभाजन हुआ वो राजनारायण जी की व्यक्तिवादी पॉलिटिक्स के कारण हुआ कि वो राज्यसभा में जाना चाहते थे, सोशलिस्ट पार्टी के पार्लियामेंट बोर्ड ने उनको नहीं जाने दिया। तो लेकिन उसमें आइडियोलॉजी रहती थी और परिवार नहीं थे। बाद के दिनों में जी।
धीरे धीरे वो ख़त्म हो जाता है। बट एक बात तो ये है कि एक लंबी अगर उस पर इतिहास को देखूं तो सोशलिस्टों ने एक्सप्लिसिटली कह सकते हैं एक कास्ट इशू को सोशलिस्ट मंच में पहली बार उस तरह से लाए। कम्युनिस्टों का कास्ट के बारे में ये समझ था एक्चुअली एक क्लास का अलग फॉर्म है और एक हिसाब से कास्ट और क्लास की मैपिंग है। तो दोनों आपस में चाहे जितना इसमें मतभेद रहा हो, बट इन वर्किंग टर्म्स काम के वक्त पे कम्युनिस्टों भी भी रिजर्वेशन सपोर्ट किया, मंडल का भी रिजर्वेशन सपोर्ट किया, और सोशलिस्टों ने भी अपना क्लास और कास्ट का दोनों चीज़ भूले नहीं। क्लास भी उनके राजनीतिक क्या कह सकते हैं रूपरेखा में हमेशा रहा है। तो ये तो बट ये भी आप जो कह रहे हैं बिल्कुल सही है कि दोनों कमज़ोर हुए हैं इस वक्त। मैं इसीलिए आपको फिर मेरे ओरिजिनल सवाल पे वापस लाना चाहता हूँ कि आज की परिस्थिति में चाहे सेकुलर फोर्सेस हो, डेमोक्रेटिक फोर्सेस, लिबरल फोर्सेस जिसे कह सकते हैं, जो कि सोशलिस्ट, कम्युनिस्ट या लेफ्ट अपने आप को नहीं मानते, और सोशलिस्ट लेफ्ट जो फोर्सेस है उनको आप किस नज़रिया से देखते हैं और कैसे इस वक्त जो स्थिति है जिसमें एक हाइपर नेशनलिज्म नेशनलिज्म की नैरेटिव चल रही है, उसके साथ साथ एक हाइपर कैपिटलिज्म की तरह भी देश बढ़ रहा है। आप देख सकते हैं चाहे डिफेंस हो, चाहे फाइनेंशियल सेक्टर हो, चाहे यूनिवर्सिटी एजुकेशन की बात हो, सब जगह पर निजी पूंजी को बुलाया जा रहा है। तो इसके बारे में आपको भविष्य क्या लगता है कि वाम एकता एक हिसाब से आइडियोलॉजिकल लेवल पे और वर्किंग लेवल पे कैसे किया जा सकता है, पार्टियों को इस वक्त बात छोड़ के, क्योंकि वो तो हमारे और आपके हाथ में है नहीं,
देखिए, आपने सही फरमाया। और विचारधारा की जहाँ तक बात है तो सोशलिस्टों की और कम्युनिस्टों की विचारधारा में कोई फ़र्क नहीं है, बुनियादी तौर पर कोई वैचारिक फ़र्क नहीं है।
इतनी वैचारिक फ़र्क नहीं रहा।
एक छोटा सा फ़र्क आया था जिस पे अरुणा आसिफ अली ने पार्टी छोड़ी थी। फिर मैं थोड़ा सा पीछे इसलिए जा रहा हूँ क्योंकि आचार्य नरेंद्र देव, वो अपने आप को कहते थे मैं मार्क्सिस्ट हूँ और मैं कुछ भी हो सकता हूँ लेकिन मार्क्सवाद को नहीं छोड़ सकता। जयप्रकाश नारायण वो मार्क्सिस्ट थे और अमेरिका से मार्क्सिज्म पढ़ करके आए। Lohia ये कहते थे कि मैं ना तो मार्क्स विरोधी हूँ ना मार्क्स समर्थक हूँ, और इसलिए उन्होंने कहा कि देश परिस्थिति और काल, इसका नारा दिया। तो 49 के पटना सम्मेलन में सोशलिस्ट पार्टी के अरुणा आसिफ अली को जब लगा कि वो सोशलिस्ट पार्टी मार्क्सिज्म से दूर हो रही है, तो उन्होंने पार्टी छोड़ दी और फिर वो कम्युनिस्ट पार्टी में चली गई और बाद में कांग्रेस पार्टी में चली गई। लेकिन यहाँ बुनियादी सिलसिला यहीं से शुरू होता है और उसके बाद फिर बावन, सत्तावन और बासठ जो तीन चुनाव हुए, तो Lohia ने देखा कि कांग्रेस पार्टी का एक वोट बैंक है दलित, मुस्लिम और ब्राह्मण, तो इसके मुकाबले में क्या हो सकता है। तो एक तरफ तो वो अपोजिशन को यूनाइट करने की बात करते थे नॉन कांग्रेसिज्म के नाम पे कि अगर कंबाइंड अपोजिशन कांग्रेस के खिलाफ होगा तो वोट प्रतिशत ज़्यादा हो जाएगा और उसको हराया जा सकता है। और आम जनता के मन में ये बात बैठना बहुत ज़रूरी है कि कांग्रेस पार्टी को हराया भी जा सकता है, क्योंकि नेहरू के टाइम में तो कोई मानने को तैयार नहीं था कि ये पार्टी कभी सत्ता से बाहर होगी। मग और उसके लिए उन्होंने इंटरमीडिएरी कास्ट को का एक गठजोड़ बनाया, जैसे यूपी में अहीर, कुर्मी, यादव, मुस्लिम कॉम्बिनेशन और कुर्मी कोयरी का कॉम्बिनेशन, अजगर मजगर का भी उसका नाम दिया गया। और उसी के बेसिस पे चरण सिंह की राजनीति होती है, उसी के बेसिस पे बिहार में पिछड़ों की राजनीति और कर्पूरी ठाकुर इमर्ज करते हैं। तो ये सोशलिस्टों का एक कंट्रीब्यूशन है। और इसमें वो इलेक्टोरल पॉलिटिक्स में जब चले गए तो ये नतीजा निकला जो आज हो रहा है कि वो परिवारवाद की तरफ चली गई पार्टियां ये। लेकिन आइडियली
और एक चीज़ और एक चीज़ आपको उसमें, क्योंकि आपने जिक्र किया, एक आइडेंटिटी पॉलिटिक्स के रूप में भी ये उभर के आता है, जो कि बाद में व्यक्तिवाद के साथ साथ से आइडेंटिटी पॉलिटिक्स भी कुछ हद तक आइडियोलॉजिकल क्लैरिटी को सोशलिस्टों की कमज़ोर करता है।
जी जी। बिल्कुल सही, मैं सहमत हूँ आपसे, क्योंकि उसमें हुआ ये कि साहब एमपी एमएलए बनना और सरकार बनाना यही प्राइम गोल हो गया। Lohia कहते थे कि नहीं भाई हम तो इलेक्शन हारेंगे लेकिन हम अपने इश्यूज़ पे कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे। वो यूनिफॉर्म सिविल कोड के हिमायती थे और सड़सठ के चुनाव में मेरे पिताजी उनका चुनाव लड़ा रहे थे, वो कह रहे थे डॉक्टर साहब इसके खिलाफ स्टैंड मत लीजिए। वो कहा नहीं मैं हार जाऊं तो हार जाऊं, मैं चुनाव जीतने के लिए राजनीति नहीं करता। सोशलिस्टों ने उसको अपने आप को डाइल्यूट किया। मसला मिसाल के तौर पे मुलायम सिंह यादव पहली बार तो जनता दल के रूप में मुख्यमंत्री बने, दूसरी बार बीएसपी के साथ अलायंस करके बने, और तीसरी बार जब वो बने तो उन्होंने अमर सिंह के ज़रिए से पूरी एक वहाँ कल्चर ही बदल दिया। सोशलिस्ट पार्टी का जो होता था वो अनिल अंबानी वहाँ आके बैठ गए, वो राज्यसभा में गए, और एक अमिताभ बच्चन और बम्बई की तमाम कैपिटलिस्ट जो हैं वो उत्तर प्रदेश को चला रहे थे। तो वो फिर आइडियोलॉजी ख़त्म हो गई। जो आपने बात की, बात अहम वो है, और ये मैं उन्नीस सौ बानवे में बाबरी मस्जिद के गिरने के बाद से देख रहा हूँ कि चाहे वो सड़सठ हो, सतहत्तर हो, नवासी हो, इन तीनों में तो ये ख़तरनाक काम हुआ कि RSS को क्रेडिबिलिटी देने की का काम किया सोशलिस्टों ने भी और कुछ हद तक कम्युनिस्टों ने भी, कि उनके साथ इकट्ठा हुए और उनको एक सत्ता का रास्ता दिखाया। और आखिर में जो वाजपेयी जी की सरकार बनी जिसके संयोजक जॉर्ज फर्नांडिस थे, तो वो उसी नक्शे के तहत उन्होंने उसको किया था कि wider opposition unity against Congress करके। लेकिन इसमें अब कम्युनलिज्म जो है वो बड़ा ख़तरा है। मुल्क के सामने सवाल है कि ये मुल्क रहेगा या जाएगा, और अगर ये मुल्क रहेगा तो क्या वही तरह उसी तरह से रहेगा जो नेशनल मूवमेंट की वैल्यूज़ जिस पे संविधान बना और पिछले सत्तर साल से चला, या डिफेक्टो हिंदू राष्ट्र हो जाएगा जैसा कि अब देखने में आ रहा है, और इसमें माइनॉरिटी राइट्स नहीं होंगे, इसमें पिछड़े दलित के कुछ नहीं होंगे। हम बचपन में नारे लगाते थे, सोशलिस्टों ने बांधी गांठ पिछड़े पावें सौ में साठ। तो सौ में जो साठ का फॉर्मूला था वो जितने भी गरीब हैं, जितने भी डिप्रेस हैं, जितने भी वीकर सेक्शन है समाज के, और उनमें महिलाएं सबसे बड़ा आ, सेक्शन माना जाता था, वो चाहे अगड़ी जाति की महिलाएं हों या किसी भी वर्ग की हों, वो पिछड़ी हैं आज भी। तो इस सब को मिला करके अगर कोई एक वाइडर लेफ्ट सोशलिस्ट यूनिटी बनती है, जिसका कि मेरे गुरु मधु लिमये ने बहुत किताब भी लिखी इस पर और वो हमेशा करते रहे, अगर वो सब बनता है तो, क्योंकि ये लेफ्ट और सोशलिस्ट न सिर्फ ये कि एक वैचारिक धरातल देते थे सोचने समझने का, बल्कि सरकारों पे अंकुश लगाने का भी काम करते थे।
एक आइडियोलॉजिकल एक क्रिटिसिज्म के ज़रिए कुछ हद तक एक प्रहार रहता।
हमने जी प्रहार रहता था। हमने देखा कि उन्नीस सौ इक्यानवे में जब बिल्कुल you change आ गया आ, कि मनमोहन सिंह ने लिबरलाइजेशन शुरू किया नरसिम्हा राव सरकार में, तो सोशलिस्ट और कम्युनिस्ट ही होते थे लोकसभा और राज्यसभा में जो उनको चैलेंज करते थे और कहते थे कि इस देश को कहाँ ले जा रहे हो, इससे कबाड़ा हो जाएगा। और दो साल के अंदर ही नरसिम्हा राव को ये समझ में आ गया कि अब मिडिल पास करना पड़ेगा और हम अब इस पर बहुत ज़्यादा आगे नहीं जा सकते जो आज। और उसी लाइन को डिटो BJP ने फॉलो किया। मुझसे वाजपेयी जी ने एक बार कहा कि हमारे RSS के लोग ये जानते नहीं, देश को समझते नहीं, आप बताइए कि जो मनमोहन सिंह ने रास्ता दिखा दिया है क्या मैं उसे बदल सकता हूँ? मैं नहीं बदल सकता क्योंकि दुनिया उसी रास्ते पे चल रही है। तो ये वो सोच है और इस सोच के ख़िलाफ़ खड़े होने वाले जो लोग थे वो वामपंथी और समाजवादी थे। वामपंथियों की ताकत अब इलेक्टोरल पॉलिटिक्स में कम हुई है और समाजवादी जो है, जो कोर आइडियोलॉजी है, उससे दूर चले गए। आज अगर आप अखिलेश यादव से पूछे कि समाजवाद के बारे में आप क्या जानते हैं, तो शायद वो चार शब्द भी ना बोल पाएँ। लेकिन उनको हाँ ये मालूम है कि एम वाई गठजोड़ करके या मायावती के साथ गठजोड़ करके हम चुनाव जीत सकते हैं, सरकार बना सकते हैं। और ये प्रयोग उन्होंने किए भी हैं, कई बार सफल रहे हैं, कई बार असफल रहे हैं।
पर जब तक आइडियोलॉजिकल प्लान को मजबूत नहीं किया जाएगा तब तक इस तरह के आइडेंटिटी पॉलिटिक्स तक ही सीमित रह जाएगा।
जी।
तब तक ये चैलेंज कॉम्युनल फोर्सेस की जो हाइपर नेशनलिज्म को जो मैं बात कर रहा था उसको चैलेंज मीट करना मुश्किल है क्योंकि ये एक आइडियोलॉजिकल चैलेंज है। ये सिर्फ जो है राजनीतिक इलेक्टोरल चैलेंज नहीं है, ये राजनीतिक तौर पे एक आइडियोलॉजिकल चैलेंज है।
बिल्कुल सही कह रहे हैं आप,
और जब तक इसको आइडियोलॉजी के प्लेटफॉर्म पे वामपंथी विचारधारा, जिसमें मैं सोशलिस्टों को भी गिनता हूँ, तो वामपंथी विचारधारा का और सेक्युलर समझ का जो विचारधारा है उसको जब तक इकट्ठा नहीं करेंगे तो इस तरह का चीज़ों का विरोध करना सिर्फ इलेक्टोरल अलायंस और अंडरस्टैंडिंग से नहीं हो सकता।
बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। और इसको मैंने एक अलग ढंग से भी इसको एक्सपीरियंस किया है। अब हमारी सोशलिस्ट पार्टी और उसकी जो समाजवादी युवजन सभा होती थी तो उसकी जो है वो क्लासेस होती थी, कैंप लगते थे साल में एक दो बार, और उसमें समझाया जाता था कि भाई कुछ इश्यूज़ पे आपको बहुत क्लैरिटी रखनी है। मसलन सांप्रदायिकता का सवाल कि सांप्रदायिकता किसी भी की भी हो वो बुरी है और उसका मुकाबला किया जाना चाहिए। और उसमें तो इस हद तक आगे जाते थे कि दाढ़ी चोटी भी नहीं होनी चाहिए और नाम के आगे सरनेम नहीं होने चाहिए। बहुत से लोगों ने अपने नाम भी बदले थे उस आंदोलन के दौरान। लेकिन फिर ये अयोध्या मूवमेंट के साथ जो पॉलिटिक्स शुरू हुई और जो माहौल बना, तो मैंने देखा कि बड़े-बड़े समाजवादियों को मैंने कम्युनल होते हुए देखा और माफ़ करें कुछ वामपंथियों को भी मैंने देखा, और उसमें अलग-अलग तरह की परिभाषाएं वो देने लगे। एक साहब जिनका मैं नाम नहीं लूँगा, एक बड़े पद पर बैठे हुए हैं इस वक्त में, समाजवादी बैकग्राउंड है, उन्होंने कहा कि हिंदू जब कम्युनल होता है तो देशभक्त होता है और मुसलमान जब कम्युनल होता है तो एंटी नेशनल हो जाता है। तो इस तरह की परिभाषा नहीं मानते हुए, और इन लोगों ने, उनमें से कई लोग हैं, आप मिसाल के तौर पे एक हुक्मदेव नारायण यादव, वो सोशलिस्ट मूवमेंट के आदमी हैं, लेकिन इस वक्त BJP के सांसद हैं पिछले दो बार से, और वो सब जस्टिफिकेशन देते हैं कि हमको तो कैसे Lohia जी बता गए थे कि RSS का साथ मत छोड़ना और इसी को मजबूत करना।
व्यंग के रूप में नहीं कहा।
तो उसमें आप फिर आइडियोलॉजी कहाँ चली जाएगी? और आ, या जयप्रकाश जी का भी जो मामला है कि उनकी जो आइडियोलॉजी थी, और शुरुआती दिनों में चौवन तक तो उसमें बहुत ही क्लैरिटी थी कि भाई आ, ये जो है इन फोर्सेस के साथ में हमारा कोई मुकाबला नहीं हो सकता। लेकिन जब वो एंटी कांग्रेस मूवमेंट चला तो वो भी उसका इस्तेमाल हुए, और ख़ुद यहाँ तक कह गए कि अगर RSS कम्युनल है, फाशिस्ट है तो मैं भी हूँ। लेकिन बाद में उन्होंने लाइन को बदला और जब जनता पार्टी टूटी है उस वक्त दो तीन ख़त उन्होंने लिखे हैं सरकार को और इन लोगों को भी कि भाई आप अलग होइए। लेकिन वो इरिलेवेंट से हो गए 79 में। और उसके बाद सोशलिस्टों की एक और खूबी थी, आंदोलन करते थे सड़क पे, जेल, फावड़ा और वोट, ये तीन फोर्सेस को कहा कि साहब आपको सिविल लिबर्टीज़ के लिए अपनी सिविल नाफरमानी करते हुए अपनी मांगों को मनवाने के लिए सत्याग्रह करना है, आपको रचनात्मक कार्यों के लिए फावड़ा चलाना है, नदियाँ खोदनी है, सड़कें बनानी है, और तीसरी चीज़ ये कि वोट का इस्तेमाल करके सरकार को बदलना है। तो अब उसमें से सिर्फ एक वोट को लेके समाजवादी रह गए हैं, बाकी और दो पे काम वो नहीं करते। और ये जो दिमाग की सफाई करने का काम हुआ करता था आ, कैंप्स के ज़रिए से और आ, ये जो आ, अपनी क्लासेस लगती थी वो ख़त्म हो गया, वो ट्रेनिंग ख़त्म हो गई। एक और चीज़ प्रवीर जी मैं कहूँ कि अस्सी तक यूनिवर्सिटीज़ जो होती थी हमारे उत्तर प्रदेश में, ख़ास करके इलाहाबाद हो, लखनऊ हो, गोरखपुर हो, आगरा, मेरठ, बनारस, यहाँ पे हमेशा एस वाई एस या उसके समर्थक स्टूडेंट यूनियन रहती थी। और आ, सोशलिस्ट पार्टी का एक दो भी एमपी नहीं जीत के आ पाता था। सड़सठ में आठ आए थे सबसे ज़्यादा, उसके अलावा कभी नहीं आए। एम एल एस भी बीस पच्चीस तीस से ज़्यादा नहीं होते थे, लेकिन वो असेंबली को उठाए रखते थे, वो संसद को उठाए रखते थे। मधु लिमये जैसा पार्लियामेंटेरियन, उस आदमी के प्रिविलेज मोशन पर इंदिरा गांधी को सज़ा हुई, वो जेल गई और उनकी मेंबरशिप टर्मिनेट हुई। आ, इस तरह का काम, या राजनारायण ने भी जो लड़ाई लड़ी उनके ख़िलाफ़ इलेक्शन पिटीशन करके इस देश का इतिहास बदल दिया राजनीति का, वो काम नहीं हो रहा है। और उसके लिए बड़ी ज़रूरत है कि दोनों तरफ के लोगों को, क्योंकि अब उम्मीद इन्हीं लोगों से है, कांग्रेस बैंकरप्ट हो गई है, वो जो वाहक थी राष्ट्रीय आंदोलन के मूल्यों की, विरासत की, वो वहाँ ख़त्म हो गई है। उसमें और BJP में मैं ज़्यादा फ़र्क नहीं करता, लेकिन हाँ, जो इस देश में समझदार लोग बचे हैं उन्हें आपस में बैठ करके किस हद तक जा सकते हैं, न्यूनतम कार्यक्रम बना करके आगे बढ़ना चाहिए।
या संघर्ष जो आप कह रहे थे, संघर्ष में उतरे और उसके ज़रिए यूनिटी बनाए इन चीज़ों पे। धन्यवाद कुर्बान साहब हमारे साथ होने के लिए।
बहुत शुक्रिया आपका।
भविष्य में भी आपके साथ बातचीत का
ज़रूर ज़रूर।
चलाते रहेंगे। आज न्यूज़ क्लिक में इतना ही, देखते रहिएगा न्यूज़ क्लिक।